नमस्कार। नए लोगों से मिलने में दिक्कत आती है, naye logo se dosti करने में दिक्कत आती है, हिचकिचाहट आती है। फर्स्ट बार बात करते तो चेहरे पर पसीना आ जाता है, अंदर से कप कप कपी छूटती है। नए लोगों से दोस्ताना व्यवहार करने में दिक्कत आती है, Social Anxiety महसूस होती है। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको दोस्त बनाना, पार्टियां करना, एंजॉय करना थोड़ा अजीब सा महसूस होता है। नए लोगों से साथ घुलना मिलना, नए लोगों से बात करना, उनको थोड़ी हिचकिचाहट होती है। वो डरे डरे से रहते हैं, उनके मन में एक डर रहता है कि यार मैं उनसे कैसे बात करूं, मैं उनसे क्या बात करूं। और बात करते करते वक्त रुक जाना, चेहरे पर पसीना आ जाना, अंदर मन में एक हिचकिचाहट पैदा होना, हकलाना, ये बहुत से लोगों की प्रॉब्लम है। इसलिए वो ज़्यादा लोगों से घुलते मिलते नहीं है, वो अकेले कहीं जाते नहीं है, अपने साथ किसी को लेके जाते हैं क्योंकि उनको कॉन्फिडेंस रहे। अकेला नहीं जाते। उनको कोई यार वो तो दस लाख बैठे हैं और जाओ आपको वहाँ पे मिलना और उनसे बात करनी है, तो वो नहीं जाएंगे, वो किसी को साथ लेके जाएंगे। दस लोगों के साथ में बैठ के वो बात नहीं कर पाएंगे, वो हिचकिचा जाएंगे, वो क्या बात करेंगे और उनको मन में क्या डर रहेगा, वो अजीब सा डर रहता है। तो डर कैसे दूर करें? डर दूर करना है तो सबसे पहले तो आप प्रैक्टिस करें। शुरुआत में धीरे धीरे क्या है, शुरुआत में आप एक एक दो दो लोगों के साथ में बात करें, अनजान लोगों से बात करें और रिलैक्स रह के बात करें। आप शुरू से जाते ही नहीं दस लोगों से जाके जाके भिड़ गए बात करने लगे, नहीं, आपको स्टेप बाय स्टेप बढ़ना होगा। शुरुआत में धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस करनी होगी। शुरुआत में धीरे धीरे आप सबसे ना मिले, शुरुआत में किसी एक अनजान व्यक्ति से मिले और उससे बात करें, उससे दोस्ताना व्यवहार करें, उससे रिलैक्स होकर बात करें। धीरे धीरे दो लोगों से बात करें, धीरे धीरे चार लोगों से बात करें, धीरे धीरे पांच लोगों से बात करें। तो आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे ना, तो प्रैक्टिस करने से ही आपकी हिचकिचाहट दूर होगी, प्रैक्टिस करने से ही आपकी जो बोली है वो सही हो पाएगी। किसी अनजान व्यक्ति से बात कर रहे हैं तो किसी बात को टॉपिक ढूंढे। कभी कभी क्या होता है, दो अनजान व्यक्ति मिलते हैं या दो तीन अनजान व्यक्ति मिलते हैं, तो अब उनके पास टॉपिक नहीं होता बात करना। लेकिन जो फ्रैंकली होता है और जो बिल्कुल लोगों से बात करने में हिचकिचाता नहीं, वो तरह तरह का टॉपिक निकाल लेता है और उस पर बात स्टार्ट हो जाती है। और जो शर्मीले व्यक्ति होते हैं, जो साय व्यक्ति होते हैं, वो भी उस टॉपिक पर बात करने लग जाते हैं। तो आप भी कहीं पे भी आप खड़े हो, आप सामने वाला अनजान है और आप भी अनजान हो, तो किसी बात को टॉपिक ढूंढे दिमाग में और अपने इंटरेस्ट का टॉपिक ढूंढे और उससे बात करें।
वो धीरे धीरे आपसे बात करने लग जाएगा। अब सामने वाला भी आपसे बात नहीं कर रहा, आप भी बात नहीं कर रहे, कोई टॉपिक ही नहीं है तो फिर आप किससे बात करोगे? आपकी तो हिचकिचाहट होंगे दोनों, अगर ऐसे साइलेंट खड़े रहेंगे तो फिर कैसे बात होगी? तो आप बातचीत करने का सबसे बढ़िया तरीका यही है, टॉपिक ढूंढे, उस टॉपिक पर बात शुरू करना कर दे। बातों बातों में सामने वाले की तारीफ भी करते रहे, वाह यार आपको यार इस टॉपिक पे बहुत ही अच्छी नॉलेज है यार, वाह आपको एजुकेशन अच्छी है, किसी भी उसकी एक किसी भी व्यवहार, उसकी किसी भी आदत को लेकर तारीफ करें तो सामने वाला और आपसे खुलकर बात करेगा, हंसकर बात करेगा, अच्छी तरह से बात करेगा। बातों ही बातों में उसकी तारीफ शुरू करना करते हैं। जब आप किसी टॉपिक पर बात करो और आप बीच बीच में उसकी किसी बात को लेकर तारीफ कर दोगे ना, तो वो अंदर से हैप्पी हो जाएगा और वो आपको बहुत ही अच्छा रेस्पेक्ट देगा और देखेगा नहीं यार वाकई में आपकी, वो आपकी तारीफ करेगा दूसरों के सामने, नहीं यार वो बंदा अच्छा है। तो बातों ही बातों में सामने वाले की तारीफ करते उसको पता ही नहीं चलेगा और आपने उसकी तारीफ कर दी। फिर वही व्यक्ति आपकी तारीफ दूसरों लोगों के सामने करेगा। जब आप दो तीन लोग बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो एक बात ध्यान रखें, सुने ज़्यादा और बोले कम। तीन चार जने बात करें, आप भी वहां खड़े हो तो सामने वाला क्या बोले आप सुनते जाओ और आप कम बोलो। इससे क्या होगा, इससे दो फायदे होंगे। एक, एक तो आपकी हिचकिचाहट हिचकिचाहट धीरे धीरे दूर हो जाएगी, दूसरा आपको अच्छा ज्ञान मिलेगा। तीन चार जने बात कर रहे हो, आप सुन रहे हो तो वो हो सकता है वो किसी ज्ञान की बात कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात कर रहे हो, आपको कुछ नॉलेज मिलेगा, कुछ सीखने को मिलेगा। और जब वो बोलने बोले तो फिर आपको लगता है कि यार कि आपको भी कुछ न कुछ नॉलेज है इस विषय पे, फिर आप बोले, तुरंत न बोले, सुने ज़्यादा और बोले कम। जब आपके बोलने की बारी आए ना तो जो भी बोले तथ्य के साथ बोले। आप पांच जने खड़े हैं, किसी टॉपिक पे चर्चा हो रही है और उस टॉपिक पर आपको you have good knowledge on this topic, तो फिर आपको उस टॉपिक पे बोलना, लोग आपके दीवाने हो जाएंगे। और अगर उस टॉपिक के बारे, बारे में आपको पता नहीं तो आप सिर्फ सुने, बोले नहीं, गलत तथ्य न रखें। अगर आप गलत तथ्य पांच लोगों के सामने रखोगे तो वो कहेंगे अरे यार नॉलेज तो है ही नहीं, जो हर कहीं फांकता रहता है, झूठ झूठ बोलता रहता है। ऐसा नहीं करें। जो भी बोले तथ्य के बाद साथ बोले और सटीक बोले, लोग आपकी तारीफ करने लग जाएंगे, वाह यार क्या नॉलेज यार बंदे में। आपके सामने तो तारीफ करेंगे, दूसरे लोगों के सामने भी आपकी तारीफ करेंगे, वाह यार क्या है। अगर पांच लोग बात कर रहे हैं और उस टॉपिक पे आपको नॉलेज ही नहीं तो बोलिए मत। आप नहीं बोलोगे तो वो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। आपको नहीं है तो कहते नहीं यार इस टॉपिक में मेरे को कोई जानकारी नहीं है, तो वो बुरा नहीं मानेंगे। लेकिन आपको पता ही नहीं है उस टॉपिक के साथ में आप कोई गलत सलत तथ्य पेश कर रहे हो, और जब उनको पता चलेगा कि यार वो उसको पता ही नहीं गलत बोला, तो आपकी बदनामी हो जाएगी।
तो जिस टॉपिक पर आपको पता नहीं है वहाँ नहीं बोले, और जहाँ पता है तो तथ्य के साथ बोले, सटीक बोले, लोग आपके दीवाने हो जाएंगे। जब भी बात करें किसी से तो नजरें मिला के बात करना। बहुत से लोगों को देखा है आपने, सामने बात कर रहे हैं ऐसे ऐसे, हाँ हेलो हाँ और क्या, नजरें उनकी इधर रहेगी, मतलब वो वही है हिचकिचाहट, मन में डर, मन में भय, वो नहीं। आप थोड़ा बोले, धीरे बोले, लेकिन आई कांटेक्ट रखें सामने वाले से और रिलैक्स रह के बात करें, किसी तरह का डर मन में ना रखें। अगर आप आई कांटेक्ट रखेंगे, रिलैक्स रह के बात, तो अंदर आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा बात करने का। नहीं यार मैं बात कर सकता हूँ और मैं आराम से बात कर सकता हूँ। रिलैक्स रहे, बात बात में ऐसे हिचकिचाहट महसूस न करें, बात बात पर चेहरे पे पसीना न लाए। मतलब एक अगर आपको लग रहा है कि यार मुझे ऐसा बैड फीलिंग हो रही है, मेरे को ये हो रहा है, तो आराम से रुके, सामने वाले को बोलने दे, फिर आप वापस बोले। जरूर नहीं वो बोल रहा तो उसके साथ साथ में आप ही बोलेगा यार सामने वाला क्या बोलेगा, क्या सोचेगा यार, मैं तो चुप और वो बोलता रहेगा। नहीं, आपको थोड़ी हिचकिचाहट में थोड़ा एक डर पैदा हो रहा तो सामने वाले को बोलने दे, फिर आप रुके और फिर बोले, तो रिलैक्स करके बोले। तो ये चीज़ें आप कर लें, आपकी भय, भय, आपका हिचकिचाहट, आपका डर मन से निकल जाएगा।